सिद्धार्द नगर जिले के शोरतगड विधान सबा के छतहरी मैदान में आज राजमार्गों के विकास के लिए आज शिलन्या समारुवत जनसबा का आयजिन किया गया जहां केंद्री परिवान वर राजमार्ग मंत्री नितिन गड़करी वर यूपी के सियम योगी आदितनात पहुचे इस समारो का आयजन शोरतगर के सतहरी मैदान में आयजित किया गया लगबग दो बजे योगी आदितनात के साथ केंदरी मंत्री नितिन गड़करी समारो स्थल पर पहुचे इस जनसमा में केंदरी मंत्री वो योगी आदितनात ने NH 730 के चोड़ी करण वो सुद्रिधी करण के लिए 209 करोड की परियोजना का शिलन्यास किया इस धनराश्य में इंडो नेपाल सीमा पर इस्थित बढ़नी कस्बे से शोरत गड़ तैसिल तक के राजमार को बेतर बनाया जाएगा जिसकी कुल दूरी 35 किलो मीटर है साथी जिले के आने राजमारों को भी बेतर बनाया जाएगा इस जोरा नितिन गड़करी ने कहा कि हमारा देश तेजी से बदल रहा है किसानों की फसल के बेतर दाम, रोटी, कपड़ा, मकान की हमको चिंता है हम गरीबों की सेवा करते रहे जब सबको रोटी, कपड़ा, मकान मिल जाएगा तब हमारा काम पूरा होगा देश की उन्नती के उन्होंने सडकों को बेहत महत्पूर्ण बताया और कहा कि सडके अच्छी होगी तो अच्छे उद्योग आएंगे उद्योग से नौजमानों को रोजगार मिलेगा 7,643 किलोमीटर मार्ग थे जिसे आच 14,800 किलोमीटर यानी दुगना कर दिया हमने नेपाल वा बांगलादेश को जोडने वाले रोड बनाए नदियों में जलमार्ग बना रहे हैं हरदियार से नेपाल तक जलमार्ग का निर्मान को विक्सित कर रहे हैं अब यूपी की चीनी जलमार्ग से बांगलादेश जाएगी जिससे खर्च में बहुत कमी आएगी इसके बाद यूपी मुख्य मंतरी योगी आदितनाथ ने कहा कि समगरे विकास के लिए जन साभागिता की बहुत आविशकता है केंद्र सरकार ने बीते चार सालों में 13 मेडिकल कॉलेज जी है जिसमें से चार मेडिकल कॉलेजों को हमने अग पिछडे जिलो सिद्धार्टनगर, बलरामपूर, बहराईच, फतेपूर में दिये जिससे इन आती पिछडे जीलों में स्वास्त सुविधाओं को बेहतर बनाया जा सके इसके साथ ही उन्होंने केंद्र सरकार की विबिन योजनाव से हुए विकास की बाते कही पेश शिद्धार्टनगर के सामवादाता मुहम्मद आफाक की खास रिपोर्ट और यहां आए बागवान गौतम बुद्धव की भूमी में यहां से हम बौत दस सरकीट का जो कार्य कर रहे है उसमें से महत्वपुनर रोड के निर्मान कार्य का शुबारम बकरने के लिए आए है बैनोर भाईयों हमारा देश तेजी से बदल रहा है हमारे जवेश के गाव गरी मजदूर किसान का कल्यान कैसे हो उनको अच्छे रास्ते कैसे मिले उनको 24 गंटे बिजली कैसे मिले किसानों के फसल को सही दाम कैसे मिले और उनको रोटी कपड़ा और मकान कैसे मिले यही हमारी चिंता है पंडिक दिन डाल उपाधधाई जी ने अपने सामाजिक आर्थिक चिंतन में ये कहा है कि समाज के जो शोशीद है पीडित है दलीत है इनके पास रहने के लिए मकान नहीं है इनके पास खाने के लिए रोटी नहीं है इनके शरीर पर कपड़ा नहीं है ऐसे दरीदर नाराण को हम भगवान माने और हम उनके निरंतर सेवा करते रहे और जिस दिन इन हमारे गरीब भाई और बेहनों को रोटी कपड़ा और मकान मिलेगा उसी दिन हमारा कार्य पूरा हुआ ऐसा हम समझेंगे हम इस बात पे विश्वास रखते है कि कोई भी वक्ति उसकी जाप पंत धर्म भाशा और उसके सेख से बढ़ा नहीं होता कोई भी वक्ति उसके गुणों से बढ़ा होता है इस समाज के छुआ छुट अस्पुर्शता जातियता नश्ट करके हम सोशल एक्वालिटी और एकोनोमिक एक्वालिटी का सफना देएंगे अगर रोड बनेंगे तो अच्छे उद्योग आएंगे और उद्योग आएंगे तो युआओ को रोजगार मिलेगा मैंने अपने अफिस में अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉन केनेडी का एक वाक के लिख कर रखा है उन्होंने कहा था कि अमेरिकन रोड बिकाज अमेरिका इस रीज़ बिकाज अमेरिका इस रीज़ बिकाज अमेरिकन रोड बिकाज अमेरिका इस रीज़ बिकाज अमेरिका इस रीज़ बिकाज अमेरिका इस रीज़ बिकाज अमेरिका इस रीज़ बिकाज अमेरिका इस री करना है तो रोड सबसे बड़ी अवशक्ता है दो हजार चौदा में साथ हजार शेसो त्रियालीस किलो मिटर राष्टिये महामारगा था पर मुझे इस बात की खुशी है कि हमारी सरकार आने के बाद हमने दुगने राष्टिये महामारगा कर दिये हैं अब चौदा अजार आ हमने प्रिंसिपली एक्सेप्ट किया हम नेपाल से लेकर भुतान को अलग अलग देशों को जोड़ने वाले बंगला देश को जोड़ने वाले रोड बना रहे हैं और मेरा विश्वास है कि ये रोड के अबल रास्तों के जाने वाले वहानों के लिए लोगों नहीं हम गंगा में जलमार्ग बना रहे हैं बाकी भी नदियों में बना रहे हैं हम लोग वारनसिर से हल्दिया तक जलमार्ग बना रहे हैं और इतना ही नहीं तो हल्दिया पोर्ट से नेपाल तक ले जाने के लिए हम अलग अलग प्रकार के जलमार्गों का भी निर्मान करने के सोच रहा है बैनों और भाईयों इस साल उत्तव पदेश की चीनी हम जलम आरगे से बंगला देश वो एक्स्पोर्ट करने की पहल कर रहे हैं मेरा विश्वास है जिस से हमारी लॉजिस्टिक कास्ट कम होगी अगर रोड से जाने के लिए 10 रुपए खर्चा लगता है रेल्वे से जाने के लिए अगर 6 रुपए लगता है तो पानी से जाने के लिए के लिए एक रुपए लगता है और अब हम ये जहाज भी कोईले से बनेवे मिथिनाल पर चलाएंगे तो 60 पैसे कीमत आएगी अगर लॉजिस्टिक कॉस कम होगी तो हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा हमारे इंडस्ट्री आएगी और उत्तर पुदेश के जवान लोगों के हाथों के लिए काम बिले आगा आदम ये जो मार्ग है बहुत महत्तपूर्ण है कुसी नगर से गोरकपूर गोरकपूर से आनंद नगर आनंद नगर से नोगड नोगड से सोरतगड सोरतगड से बढ़नी बढ़नी से तोलसेपूर बल्लामपूर और स्रावस्ति ये पूरा हमारा जो बहुत परिपत है का सुभारंब आज यहां पर आदरिय गटकरी जी के करकमलों से संपन हो रहा है। स्वरत गड़ से बढ़नी का जो इमार्ग है बौद परिपत के साथ साथ हमारे मित्र राष्ट नैपाल जिसके मानिय सांसत क्रिष्णा नगर से मानिय सांसत से अविशेक परताब साथ स्वयम यहां पर उपस्थित हुए हैं। सीधे बढ़नी को क्रिष्णा नगर से जोडने का कारिय यह मार्ग देता है। इसे विक्सित करने के लिए प्रदेश सरकार अपनी संस्तोते भेजेगी जमीन अधिगर्ण की इस कारवाई को आगे वढ़ाएगी और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि जब मानिय गटकरी जी जैसा मंत्री हो तो सौभाईक रुप से कोई संदे नहीं होना चाहेगी आने वाले समय में या कार्य होर लेन के रूप में विक्सित होगा और भारत नैपाल की सिमा उरती छेतरों में प्रिटन के पार संभावना को आगे बढ़ाएगा पर जो अभियान प्रारम हुआ है आप सब जानते हैं कि आजावी के बाद इस प्रदेश में मात्र तेरा मेडिकल कॉलेज खोले हैं और इस पार जब हमें आठ नए मेडिकल कॉलेज देने थे उन आठ नए मेडिकल कॉलेज जिन एक मेडिकल कॉलेज हम लोगों निस सिदार्थ नकर जन्पत को दिया है और एक नया मेडिकल कॉलेज से अडल बहारी बास पे जी सर्वे अडल बहार आया जा सकता है उत्तरप्रदेस के अंदर आठ ऐसे जिले हैं जो विकास के पैतानमर्द पीछे थे और उन आठ में से चार में हम नया मेडिकल कॉलेज स्वास्ति में और पोसन मिसन को सबस्ता पूरग हम आगे वढ़ा सकें इस दिस से दे रहे हैं जिनमें सिदार्थ नगर चनपद है बल्लामपूर है बैराइज है और फटेपूर है इन में से तीन मेडिकल कॉलेजे हम लोग नया देने जा रहे हैं और इस दिस से ये सबी कार्य समयबद ढंग से हों कार्य की मानकी गुणवक्ता को बनाए रखते हुए हों और आम जनमानस को बहतर सेवाएं प्र बिकास आम जनके अपिक्साओं के अनुरूप बिकास के कार्यों को समयबद ढंग से पूरा करने की तैयारी जब होगी तो पैणाम जनता के लिए सुकद होंगे